नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
ऑस्कर विनर म्यूजिक के सम्राट एआर रहमान ने लेटेस्ट इंटरव्यू में अपनी जिंदगी के स्याह काले दौर के बारे में खुलकर बात की। उन्होंने खुलासा किया कि कभी उनके मन में सुसाइड के ख्याल आते थे, वो खुदकुशी करने के बारे में सोचते रहते थे। एआर रहमान ने यह भी बताया कि मुश्किल वक्त में कैसे माँ और उनकी खुद की आध्यात्मिकता ने जिंदगी के प्रति नजरिए को बदलने में अहम भूमिका निभाई। एआर रहमान ने इसका जिक्र अपनी बायोग्राफी में भी किया था, जिसे कृष्णा त्रिलोकी ने लिखा था। उसमें एआर रहमान ने बताया था कि जब वह 25 साल के थे तो खुद को असफल मानते थे, इस कारण वह रोजाना ही सुसाइड के बारे में सोचते थे। लेकिन अब दोबारा उन्होंने इस बारे में तब बताया जब ऑक्सफोर्ड यूनियन डिबेटिंग सोसाइटी में स्टूडेंट से बात कर रहे थे। एआर रहमान ने माँ की कही वो बातें बताई जिससे उन्हें मुश्किल वक्त में हिम्मत मिली थी। एआर रहमान ने कहा कि जब मैं छोटा था तो मेरे मन में आत्महत्या के विचार आते थे, तो मेरी माँ कहती थी जब आप दूसरों के लिए जीते हैं तो आपके मन में ये विचार नहीं आएंगे। ये मेरी माँ से मिली सबसे खूबसूरत सलाह में से एक है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।